तो एक तरफ भारतीय Railway एक ऐसा dedicated high speed test track develop कर रही है जहां ट्रेन्स को हम 220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से टेस्ट कर सकते हैं। 59 किलोमीटर लंबा ये पूरा टेस्ट ट्रैक होगा, जोधपुर डिवीजन में बनाया जा रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ हमारे नॉर्मल ट्रेन्स में यूज़ होने वाली पटरियों के लिए भिलाई स्टील प्लांट को तो Railway ने अब एक रिकॉर्ड ऑर्डर दे दिया है। दरअसल हाल ही में BSP ने बताया कि 13.2 लाख टन्स की डिमांड इस साल Railway ने बताया है कि इनकी होने वाली है और ये डेफिनेटली काफ़ी बड़ा चैलेंज होने वाला है भिलाई स्टील प्लांट के सामने, बिकॉज पिछले साल से ये 1 lakh ton rail tracks ज़्यादा मांग रहे हैं। डिमांड इसलिए भी इतनी ज़्यादा बढ़ी है बिकॉज Railway काफ़ी तेज़ गति से न्यू रेलवे ट्रैक्स ले कर रही है। राइट नाउ इन्होंने टारगेट सेट किया है कि इस फाइनेंशियल ईयर में हम 7000 किलोमीटर्स के रेलवे लाइंस को बिछाने जा रहे हैं। इस काम के लिए 26,000 करोड़ रुपीस अकेले इन नई रेलवे लाइंस के लिए खर्चे जाएंगे। अब ये सब तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत आएगी रॉ मटेरियल्स में, क्योंकि अगर यहाँ पर कुछ भी शॉर्टेज या डिले हुआ रॉ मटेरियल्स के मामले में तो भिलाई स्टील प्लांट यहाँ पर कुछ नहीं कर सकता। ऑलरेडी उनके पास इतनी ज़्यादा डिमांड है, ओडिशा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में तमाम सारे रेलवे ट्रैक्स उन्हें सप्लाई करने हैं और ऐसे में Railway को भिलाई स्टील प्लांट के साथ मिलकर सुनिश्चित करना चाहिए कि रॉ मटेरियल्स की सोर्सिंग में कोई दिक्कत ना आ पाए। Bullet Train के केस में भी इनिशियली जो हाई स्पीड ट्रैक्स होंगे जापान की कंपनी निप्पॉन स्टील जापान में बनाकर भेजने वाली है, लेकिन भारत चाहता है कि हम इसे भी भारत में बनाएं। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की मदद से हमारे पास ये कैपेसिटी भी अब जल्द ही आ जाएगी। आरआरटीएस के केस में ऑलरेडी हमने साबित कर दिया है कि भारत काफ़ी हाई स्टैंडर्ड के ballastless track, that means slab tracks को कंस्ट्रक्ट कर सकता है और आने वाले समय में जल्द आप देखोगे कि इसी तरह के ट्रैक्स में हमारी वंदे भारत ट्रेन भी दौड़ेगी 160, 170, 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। इनफैक्ट जो आने वाली वंदे भारत है स्लीपर वर्जन, उसे तो 240, 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार को ध्यान रखते हुए डिज़ाइन किया जा रहा है। सो, अब ये सब काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और पूरा देश इस तरह की फ्यूचरिस्टिक ट्रेन्स का बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है with top notch safety features. इसके बारे में आपकी क्या राय है अपनी डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।